Subscribe कीजिए the commerce tutor YouTube channel को और बेल आइकन को दबाइए हमारे चैनल से रिलेटेड अपडेट सबसे पहले पाने के लिए।
हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आशा करता हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आ गया हूँ फिर आपके पास आज एक इंटरेस्टिंग कहानी को लेकर। तो आज ना पढ़ाने का बिल्कुल भी मूड नहीं है, आज सोच रहा हूँ कि आपके साथ एक कहानी ही डिस्कस कर लेते हैं। देखो स्क्रीन पे आपको काफ़ी सारी इंटरेस्टिंग चीज़ें यहाँ पर दिख रही होंगी, तो इन्हीं को लेके आज हम एक कहानी सुनाने वाले हैं आपको। ओके, तो कहानी का हमारा जो पहला पात्र है ना, कैरेक्टर, वो कौन है बताओ? वो ये है, और इनका नाम क्या है? सेठ जी। देख के ही लग रहा है ना, सेठ जी। ओके, ये है सेठ जी, और सेठ जी का एक बिजनेस है। देखो पीछे ये ग्रीन कलर की जो बिल्डिंग दिख रही है ना, ये सेठ जी का दुकान है। ठीक है, तो ये सेठ जी हैं, ये बिजनेस करते हैं। देखो काफी मोटे तगड़े हैं, अच्छा मुनाफा कमा लेते हैं, और पीछे उनका बिजनेस है। और ये बंदा कौन है बताओ? ये बंदा है सेठ जी का अकाउंटेंट। यहाँ पर लिख देते हैं अकाउंटेंट। अब आप लोग ऑब्वियसली समझ गए होंगे कि ये दोनों क्या है, है ना। सेठ जी है, बिजनेस है, अकाउंटेंट है, तो ये दोनों क्या है बोलो? ये दोनों तो सर बुक्स ऑफ अकाउंट्स है। वाह, बिल्कुल सही, क्या गेस किया है आपने, बिल्कुल सही। ये दोनों क्या है? बुक्स ऑफ अकाउंट्स। ठीक है, तो ये भी बुक्स ऑफ अकाउंट्स है, ये भी बुक्स ऑफ अकाउंट्स है। अब दो बुक्स ऑफ अकाउंट्स बोलो कौन कौन से हैं ये दोनों बुक्स ऑफ अकाउंट्स? आपको पता है कि हमारी प्रिलिमिनरी दो बुक्स ऑफ अकाउंट्स होती है, ठीक है, तो वो दोनों कौन कौन सी हैं? तो इसका नाम बता दो भैया और इसका भी नाम बता दो। दोनों मोटी दिख रही हैं सर। आ, दो बुक्स ऑफ अकाउंट्स कौन सी होती है सर? आपने बताया था कि बिजनेस में दो बुक्स ऑफ अकाउंट्स होती है, एक Journal होता है और एक लेजर होता है। तो बिल्कुल सही पहचाना, ये वाला जो है ये है Journal और ये वाला जो है ये है लेजर। ठीक है, यहां तक बात बिल्कुल क्लियर समझ में आ गई। ये जो कहानी मैं सुना रहा हूं ना, ये बहुत पुराने समय की कहानी है। ठीक है, अब क्या हुआ, सेठ जी जो बिजनेस कर रहे थे वो धीरे धीरे बिजनेस ना उनका बड़ा होने लगा। सेठ जी बिजनेस में थे बहुत माहिर, ऐसी ऐसी बुद्धियां लगाई इन्होंने बिजनेस में कि बिजनेस जो है बड़ा होता गया। तो बिजनेस जब बड़ा होता गया तो साथ साथ क्या हुआ मैं पता है, साथ साथ ट्रांजैक्शंस भी बड़े होते गए। ट्रांजैक्शंस की वॉल्यूम जो है ना, ट्रांजैक्शंस की संख्या जो है, एक दिन में पहले अगर मान लो कि पचास हजार का माल बिकता था तो अब साठ हजार, सत्तर हजार, अस्सी हजार, एक लाख ऐसे करके जो है ट्रांजैक्शंस बढ़ते गए। तो माल ज्यादा बिकने लगा तो परचेजिंग भी बहुत ज्यादा होने लगी, परचेजिंग ज्यादा होने लगी, सेल्स ज्यादा होने लगे, तो उधारी के ट्रांजैक्शंस भी बढ़ गए। और साथ साथ बिजनेस जब बड़ी होती गई ना तो बिजनेस में खर्चे जो होते थे वो भी बढ़ गए। तो अब इस अकाउंटेंट जो है, इस अकाउंटेंट के अब छूटने लगे पसीने। देखो यहाँ पर सर पे छोटी छोटी पसीने की बूंदें आ रही है।
और ये कहने लगा कि ये सेठ जी के पास गया और कहने लगा, सेठ जी अब जो है ना मेरे लिए इतने सारे ट्रांजैक्शंस अकेले रिकॉर्ड कर पाना बिल्कुल मुश्किल हो जा रहा है, मैं क्या करूं, मैं तो कर ही नहीं पा रहा हूं। आपका बिजनेस इतना फल फूल रहा है, इतने सारे ट्रांजैक्शंस हो रहे हैं, इतनी खरीद बिक्री हो रही है, पर मैं ठहरा एक बेचारा अकाउंटेंट, अकेला मुनीम, मैं कैसे अकेले इतना सारा रिकॉर्ड करूं बताइए। तो सेठ जी ने कहा अच्छा ठीक है कोई बात नहीं, चलो अब तो कमाई अच्छी खासी हो रही है तो एक और अकाउंटेंट रख लेते हैं। तो सेठ जी ने क्या किया, एक और अकाउंटेंट रख लिया। ओके, तो एक और अकाउंटेंट हमको चाहिए। तो आ गया पिक्चर में एक नया और एक अकाउंटेंट। ठीक है, ये अभी छोटा है, मतलब जूनियर है, इसलिए इसको थोड़ा सा छोटा कर दिया। अब आ गए दो अकाउंटेंट्स, एक है हमारा ये पुराना वाला मुनीम और एक नया मुनीम आ गया। लेकिन प्रॉब्लम ये थी कि ये जो Journal की किताब है इसको हमेशा ये मुनीम देखो अपने बगल में दबाए रहता था। अब ये नया अकाउंटेंट बेचारा करे तो क्या करे, ट्रांजैक्शंस इतनी सारी हो रही हैं, ये किस किताब में रिकॉर्ड करे, तो ये चुपचाप खाली बैठा रहता था। और ये मुनीम जब थोड़ी देर के लिए इधर उधर जाता था तो Journal की किताब ले लेता था और उसमें ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड करता था। ठीक है, तब तक ये चुपचाप खाली बैठा रहता था। तो सेठ जी ने देखा कि अरे यार ये मैंने नया बंदा तो रख लिया पर इसमें फायदा तो कुछ हो नहीं रहा है। क्यों फायदा नहीं हो रहा है? क्योंकि किताब जो है वो तो एक ही है, वो तो एक समय एक ही बंदे के पास रह सकती है। तब फिर सेठ जी ने सोचा कि चलो एक काम करते हैं, जैसे मैंने दो अकाउंटेंट रख लिए हैं वैसे Journal के लिए भी दो किताबें कर देते हैं। ठीक है, तो Journal को भी डिवाइड कर देते हैं ताकि इसके पास भी एक किताब रहे, देखो इसने बगल में दबा रखी है, और इसके पास भी एक किताब रहे, ये भी बगल में दबा के रखेगा, और फिर दोनों अपना आराम से एंट्रीज करते जाएंगे और उसमें कोई ज्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी। ठीक है, तो ये चीज इन्होंने तय किया। तो सेठ जी ने जब ऐसा तय किया तो फिर प्रॉब्लम आने लगी। क्या प्रॉब्लम आई कि Journal के जो दो हिस्से कर देंगे तो कौन से ट्रांजैक्शंस ये रिकॉर्ड करेगा और कौन से ट्रांजैक्शंस ये रिकॉर्ड करेगा, तो इस चीज में दिक्कत आने लगी। तो सेठ जी ने कहा कि चलो दो टुकड़े नहीं अब तीन टुकड़े कर देते हैं। ठीक है, कितने हिस्से? तीन हिस्से कर देते हैं। एक किताब जो है वो मैं लिख लूंगा, एक किताब में तुम लिखना, एक किताब में तुम लिखना। ठीक है, तो तीन हिस्से कर दिए। तो देखो सेठ जी के पास भी एक किताब है, देखो हाथ में पकड़े बैठे हुए हैं, तो तीन हिस्से कर दिए इस Journal के। अब सेठ जी ने कहा कि भाई देखो मैं तो बिजनेस का मालिक हूं, तो मैं जो है मैं तो गल्ले पे बैठा हूं, तो जितना भी पैसा बिजनेस में आएगा और जो भी पैसा हम बिजनेस से पेमेंट करेंगे वो मैं एक अलग किताब ले लेता हूं, मैं उसमें लिखता जाऊंगा। तो इसने कहा ठीक है सर, तो एक काम करो, आप मेरे को परचेज से रिलेटेड माल की खरीदी जितनी हो रही है उतना मेरे को रिकॉर्ड करने का काम दे दो। ठीक है, और इसको जितनी बिक्री हो रही है उसका रिकॉर्ड करने का काम दे दो। तो सेठ जी ने क्या किया, खुद जो है कैश के ट्रांजैक्शंस जो है, पैसे के लेन देन के ट्रांजैक्शंस को एक बुक में रिकॉर्ड करने लगे। इस अकाउंटेंट को बोला कि तू परचेज परचेज रिटर्न से रिलेटेड ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड कर, और इस बंदे को बोला कि तू सेल सेल से रिलेटेड ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड कर, और छुटपुट जो इधर उधर की ट्रांजैक्शंस है वो आपस में मिल बांट के रिकॉर्ड कर लेंगे, क्योंकि वो उतना ज्यादा होता नहीं है। तो एक बिजनेस में जो रिपीटेटिव ट्रांजैक्शंस होते हैं, जो रिपीटेटिव जो हमेशा होते रहते हैं, वो क्या होते हैं बोलो? कैश की लेन देन जो है हमेशा होती रहती है, हमेशा कैश जो है लिया दिया जा रहा है बिजनेस में, ठीक है। और क्या हो रहा है, परचेज हमेशा होता रह रहा है, सेल्स हमेशा होता रह रहा है, क्योंकि बिक्री अगर आपकी बहुत ज्यादा होती रह रही है तो माल भी तो कहीं से खरीद के लाना पड़ेगा ना, वरना आप बेचोगे क्या, हवा तो नहीं बेचोगे। तो परचेज, सेल और कैश की ट्रांजैक्शंस जो है बिजनेस में बहुत ज्यादा रिपीटेटिव होती हैं, तो उसको रिकॉर्ड करने में सहूलियत हो इसलिए Journal का डिवीजन कर दिया गया। तो आज का जो चैप्टर है ना वो यही है, subdivision of journal, जिसको हम subsidiary books भी बोलते हैं। तो उसी को समझाने के लिए मैंने आपको इतनी लंबी चौड़ी सात आठ मिनट की कहानी सुना दी। अब आपका एक बेस बन जाएगा कि Journal का सबडिवीजन क्यों किया गया। तो अब तक तो मैंने आपको बताया था कि Journal बुक्स ऑफ अकाउंट सिर्फ दो ही होते हैं, एक होता है Journal और दूसरा होता है लेजर। लेकिन आज मैं आपको बताऊंगा कि ये जो कहानी मैंने आपको बताई थी Journal और लेजर, एक बुक ऑफ अकाउंट Journal होता है और एक लेजर, ये बहुत पुराने समय की कहानी है जब बिजनेस में ट्रांजैक्शंस कम होते थे, थोड़े मोड़े होते थे। लेकिन जैसे जैसे बिजनेस के वर्ल्ड में चेंजेस आते गए, ट्रांजैक्शंस भी बिजनेस में बहुत ज्यादा होने लगी। उसमें एक बुक जो है ना वो सारी सुविधाएं नहीं दे पाता था, उसके कारण काफी प्रॉब्लम्स होती थी। एक ही बुक था तो एक ही बंदा रिकॉर्ड कर पाता था, तो उस कारण अलग अलग टाइप के ट्रांजैक्शंस के लिए Journal को जो है ना डिवाइड कर दिया गया, इस Journal के भाग कर दिए गए अलग अलग। अब हम देखेंगे कि Journal के एक्चुअली कितने भाग थे। यहाँ तो मैंने एग्जाम्पल के लिए आपको तीन भाग बताए, एक्चुअली आठ भाग होते हैं टोटल Journal के। ओके, तो वो चीज जो है वो हम अब देखेंगे। तो देखो, जब मैं आपको Journal पढ़ा रहा था किसी एक क्लास में, नोट्स होंगी मेरे पास, आ, कहाँ गया, ये रहा। हाँ, जब मैं आपको Journal पढ़ा रहा था तो मैंने आपको Journal के कुछ लिमिटेशंस बताए थे। देखो यहाँ पर लिखे हुए हैं Journal के लिमिटेशंस, ठीक है। तो Journal के लिमिटेशंस क्या थे? Time cost consuming, does not provide information on prompt basis वगैरह, no internal check as journal is handled by one person, bulky and voluminous, ये सारे मैंने डिसएडवांटेजेस या लिमिटेशंस आपको बताए थे। और उसके नीचे मैंने यहाँ पर लिखा था, देखो, to overcome these limitations journal is sub divided into special journals. क्या लिखा था? इन्हीं लिमिटेशंस को ओवरकम करने के लिए Journal की डिवीजन की गई है इनटू special journals, या उसको आप subsidiary books भी बोलते हैं। ओके, तो वहां पर separate books for each category of repetitive transactions. देखो यहां पर मैंने लिख दिया था उस समय, रिपीटेटिव ट्रांजैक्शंस बिजनेस में क्या होती है, सेल्स है रिपीटेटिव ट्रांजैक्शन, परचेज है रिपीटेटिव ट्रांजैक्शन, उसके बाद आपका कैश के ट्रांजैक्शंस जो है वो रिपीटेटिव होते हैं। तो उस टाइप के ट्रांजैक्शंस के लिए सेपरेट बुक्स ओपन किए जाएंगे ऐसा। और यहां पर मैंने लिखा था कि we will learn this later, यानी कि हम बाद में ये सीखेंगे। तो वो समय अब आ गया है कि subsidiary books के बारे में थोड़ा सीखा जाए। तो आशा करता हूं कि इतनी लंबी चौड़ी कहानी सुनाने का जो मतलब है, जो मेन फंडा है, वो आपको समझ में आ गया होगा। अब आते हैं हमारे गीता में, जो कि है इंस्टीट्यूट का मैट, और ये chapter 2 का यूनिट 4 है, subsidiary books, ये जो चैप्टर है, तो मैं आपके इंस्टीट्यूट का मैट से ही आज पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो देखो बिजनेस में दो टाइप के बुक्स होते हैं, एक होता है हमारा प्रिंसिपल बुक और एक होता है सब्सिडियरी बुक, ठीक है। अब एंट्री जो सबसे पहले रिकॉर्ड होती है ना, एंट्री जो सबसे पहले रिकॉर्ड होती है वो सब्सिडियरी बुक में रिकॉर्ड होती है, ठीक है। तो Journal हमारा सब्सिडियरी बुक है, Journal इस कैटेगरी में आता है। और फाइनली एंट्री जहां पर पोस्ट होती है, जहां से हमको सब इंफॉर्मेशन मिलता है, वो प्रिंसिपल बुक्स ऑफ अकाउंट्स में लेजर और कैश बुक आ जाता है। अब यहां पर कुछ टेक्निकलिटीज हैं, वो मैं आपको समझाऊंगा, आप इतना समझ लेना कि subsidiary books और प्रिंसिपल बुक्स में क्या अंतर है। subsidiary books में फर्स्ट एंट्री होती है, लिख देता हूं मैं यहां पर, यहां पर होती है फर्स्ट एंट्री, ठीक है। और प्रिंसिपल बुक्स में पोस्टिंग्स होती है, मतलब सब्सिडियरी बुक से यहां पर प्रिंसिपल बुक में होता है पोस्टिंग। जैसे आप Journal से लेजर में पोस्टिंग करते हैं ना, एंट्री पहले कहां होती है Journal में, फिर लेजर में होती है पोस्टिंग। तो Journal हो गया हमारा सब्सिडियरी बुक और लेजर हो गया प्रिंसिपल बुक, ओके, ठीक है। तो चलो डिस्कशन को अब थोड़ा आगे बढ़ाते हैं। देखो इंट्रोडक्शन यहाँ पर लिखी हुई है, ये सब चीज़ें मैंने ऑलरेडी आपको आ, कहानी बताते वक्त बता दी हैं, फिर भी इंस्टीट्यूट के मैट से अगर आप पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हो, ओके। आगे बढ़ते हैं। कौन कौन से Journal के ब्रेकअप जो है, subsidiary books जो है, वो हमको देखने को मिलती हैं। तो सबसे पहले cash book, okay, first and foremost है कैश बुक। कैश बुक जो है उसमें हम receipts and payments of cash और बैंक, बैंक से जितना पैसा निकाला हमने डाला, कैश में जितना पैसा हमने निकाला डाला, वो सारे हम कहाँ रिकॉर्ड करेंगे, कैश बुक में, ओके। purchase book, उसके बाद परचेज से रिलेटेड ट्रांजैक्शंस हम रिकॉर्ड करेंगे purchase book में। और एक चीज ध्यान रखना कि purchase book जो है उसमें सिर्फ क्रेडिट परचेज यानी कि उधारी में जो माल खरीदा वही सिर्फ purchase book में आएगा, ओके। कैश परचेज जो है वो purchase book में नहीं आएगा। और एक चीज याद रखना कि purchase book में ना एसेट वगैरह अगर हम परचेज करेंगे तो वो नहीं आएगा। जो भी गुड्स में हम डील करते हैं, जो भी गुड्स जो हम बिजनेस में खरीदते बेचते हैं नॉर्मली, और अगर हमारी फैक्ट्री वगैरह है तो उसके लिए अगर हम कोई रॉ मटेरियल्स यानी कि गुड्स बनाने के लिए कोई रॉ मटेरियल्स अगर खरीद के लाते हैं, जैसे कि जूतों की फैक्ट्री है तो अगर चमड़ा खरीद के ला रहे हैं जूते बनाने के लिए, तो फिर उनको हम purchase book के थ्रू रिकॉर्ड करेंगे। तो purchase book में क्या रिकॉर्ड करेंगे हम, किसकी परचेज? एक तो गुड्स की और रॉ मटेरियल्स की। रॉ मटेरियल्स कौन सी चीजें होती हैं जो हमको प्रोडक्शन प्रोसेस में, अगर हमारी फैक्ट्री है, कुछ प्रोडक्शन हो रही है, तो वहां पर जो चीजें हमको जरूरत होती है ना, उसको रॉ मटेरियल्स बोलते हैं। और यहां पर सिर्फ क्रेडिट परचेज ही रिकॉर्ड होती है, यहां पर कैश परचेज नहीं होता। देखो क्रेडिट वर्ड जो है मैं आपको बड़े से दिखा देता हूं तो आपके, आपके दिमाग में बैठ जाए। ओके, अब परचेज के बाद है परचेज रिटर्न्स बुक, ठीक है। तीसरा क्या है? Purchase returns book. तो परचेज करेंगे तो परचेज रिटर्न करने की भी जरूरत पड़ती है, तो उसके लिए एक अलग बुक बना दी गई है। उसमें हम जो परचेज जो हम करके लाए हैं, जैसे कि गुड्स और रॉ मटेरियल्स, उनकी रिटर्न जब होगी तब परचेज रिटर्न्स बुक में रिकॉर्ड करेंगे। कोई एसेट खरीद के लाए और उसको रिटर्न कर दिया तो परचेज रिटर्न बुक में नहीं रिकॉर्ड करेंगे। ओके, अब आप एक चीज पूछ सकते हो कि सर क्रेडिट परचेजेस का तो purchase book में समझ में आता है, तो कैश परचेज को कहां में रिकॉर्ड करेंगे? कैश परचेज को क्या रिकॉर्ड ही नहीं करेंगे? तो कैश परचेज देखो एक कैश ट्रांजैक्शन हो गई, तो रिकॉर्ड कहां करेंगे उसको? कैश बुक में, ठीक है। कैश बुक में हम रिकॉर्ड करेंगे कैश परचेज। ओके, अब इसके बाद परचेज का कहानी खत्म, अब आया सेल्स। इसके बाद है सेल्स बुक। और सेल्स बुक भी देखो यहां पर ना डिटेल्स में लिखा नहीं है, रिकॉर्ड द सेल्स लिखा है, यहां पर रिकॉर्ड क्रेडिट परचेजेस लिख दिया था इंस्टीट्यूट के मैट में, लेकिन सेल्स बुक में रिकॉर्ड द सेल्स सिर्फ लिखा है, लेकिन कैश बुक में भी सिर्फ क्रेडिट सेल्स मैं लिख देता हूं यहां, सिर्फ क्रेडिट सेल्स ही सेल्स बुक में भी रिकॉर्ड होंगी। और कैश सेल्स कहां पर रिकॉर्ड होंगी? ऑब्वियसली कैश बुक में, क्योंकि वहां पर हमको कैश मिल रहा है, ठीक है। Sales return book, sales return book में सेल्स के रिटर्न जो है वो रिकॉर्ड होंगी। ओके, तो तो हम बात कर रहे थे कि सेल्स रिटर्न बुक की। सेल्स रिटर्न बुक में हम क्या रिकॉर्ड करते हैं? Returns made by the customers. तो कस्टमर ने, अगर हमने कोई सेल किया था कस्टमर को और कस्टमर ने वो माल जो है रिटर्न कर दिया, तो उसको सेल्स रिटर्न बुक में रिकॉर्ड करेंगे। अब सेल्स बुक और सेल्स रिटर्न बुक में भी हम सिर्फ अपने गुड्स का सेल जो है, जो गुड्स में हम डील करते हैं, उसको रिकॉर्ड करेंगे। लेकिन मान लो कि कोई एसेट थी हमारे बिजनेस में, पुरानी हो गई, हमने बेच दी, तो उसको सेल्स बुक में रिकॉर्ड नहीं करना है, ठीक है। अब आ जाते हैं, दो बुक्स और हैं, बिल्स रिसीवेबल और बिल्स पेबल। तो बिल्स रिसीवेबल जो होती हैं, जो हमको अपने डेटर से मिली हुई होती हैं, जिसके बिहाफ में हमको फ्यूचर में पैसे मिलने होते हैं, वो हम बिल्स रिसीवेबल बुक में रिकॉर्ड करेंगे। और बिल्स पेबल बुक, जो बिल्स हमने ड्रॉ की हुई होती हैं और अपने क्रेडिटर को दी हुई होती हैं, ठीक है, जिसके बिहाफ में हमको फ्यूचर में पेमेंट्स करनी है अपने क्रेडिटर को, उसको हम रिकॉर्ड करेंगे बिल्स पेबल बुक में। बिल्स के बारे में आप फ्यूचर में बिल्स ऑफ एक्सचेंज बोल के एक चैप्टर आएगा, उसमें सीख जाओगे, ठीक है। और जो भी एंट्रीज जो हम Journal में करते थे, जिनको इन सातों बुक्स में रिकॉर्ड नहीं किया जा सकता, जो पहले के सात बुक्स मैंने आपको बताया, सात बुक्स कौन से हैं देखो, आ, कैश बुक एक है हो गया कैश ट्रांजैक्शंस के लिए, परचेज के लिए दो, एक परचेज और एक परचेज रिटर्न, सेल्स के लिए दो, एक सेल्स और एक सेल्स रिटर्न, और बिल्स के लिए दो, एक बिल्स पेएबल और एक बिल्स रिसीवेबल बुक, ठीक है। तो सात बुक्स टोटल हो गए। अब इन सातों बुक्स में जो एंट्रीज नहीं रिकॉर्ड हो सकती उसको journal proper के थ्रू रिकॉर्ड करेंगे। अब कैसी एंट्रीज हो सकती हैं? मान लो कि आपने कोई एसेट खरीदा, वो भी क्रेडिट में। अगर आप कैश में कोई एसेट खरीद के लाते हो तब तो वो कैश बुक में रिकॉर्ड हो जाएगा, लेकिन आपने क्रेडिट में खरीद के लाया एक एसेट, तो कहां रिकॉर्ड करेंगे भाई? purchase book में तो रिकॉर्ड करेंगे नहीं, क्योंकि एसेट की परचेज को purchase book में रिकॉर्ड नहीं करते। तो कहां आएगा? journal proper में। आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस हैं, एक्सपेंसेस ड्यू हो गए हैं, पे नहीं किया है, तो एंट्री क्या करते हैं? Expenses account debit to outstanding expenses. लेकिन ये वाला कहां रिकॉर्ड करेंगे? ये तो कैश बुक में रिकॉर्ड करेंगे नहीं, क्योंकि कैश एक्सपेंस नहीं, कैश अभी तक दिया नहीं है, तो कहां रिकॉर्ड करेंगे? journal proper में। कहने का मतलब ये है कि कोई भी ऐसा ट्रांजैक्शन जो इन सातों बुक्स में फिट ना होता हो, उसकी एंट्री हमको journal proper में करनी है, ठीक है। तो टोटल आठ subsidiary books हैं, इसको याद रखना, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। यहां पर मैंने ना एक इमेज भी बना के रखी है, देखो ये रहा। यहां पर इंट्रोडक्शन टू subsidiary books में ये Journal में, यह देखो थोड़ा सा सिस्टमेटिक दिखेगा। सबसे पहला जो है कैश की ट्रांजैक्शंस के लिए, और कैश में बैंक के ट्रांजैक्शंस भी इंक्लूडेड होंगे, ठीक है। आप ये मत समझना, आप ये मत पूछने लगना कि सर बैंक अकाउंट के ट्रांजैक्शंस कहाँ रिकॉर्ड होंगे, तो कैश बुक में कैश बैंक सारे रिकॉर्ड हो जाएंगे, ओके। उसके बाद purchase book, sales book, purchase return, sales return. तो परचेज और सेल्स की मैंने एक ग्रुप बना दी जिसमें purchase, sales, purchase return, sales return चारों आ गया, तो आपको याद रखने में सुविधा होगा। यहां पर चार आ गए। फिर एक है बिल्स पेबल, बिल्स रिसीवेबल, एक बिल से रिलेटेड हो गया। और आठवां जो लास्ट है वो है journal proper. और journal proper को ना हम जनरल Journal भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? जनरल Journal, ओके। अब इस विभाजन करने का, इस Journal को जो हम भाग कर रहे हैं, इसके एडवांटेजेस क्या हैं वो एक बार आपको बता देता हूं। एडवांटेजेस ऑफ subsidiary books क्या है? देखो, डिवीजन ऑफ वर्क, जैसा कि मैंने बताया कि एक अकाउंटेंट से काम नहीं हो रहा था, वो परेशान हो गया था एंट्रीज करते करते, इतनी ज्यादा एंट्रीज थी, तो काम जो है ना, Journal अगर एक ही किताब रहेगी तो आप दस भी अकाउंटेंट रख लो, लेकिन आप काम डिवाइड नहीं कर पाओगे, क्योंकि बुक तो एक ही है, एक समय में एक ही बंदा रिकॉर्ड कर सकता है। तो डिवीजन करने के लिए काम का ये बुक्स को डिवाइड करना जरूरी था subsidiary books में, ठीक है, Journal को डिवाइड करना जरूरी था, ओके। दूसरा क्या है? स्पेशलाइजेशन एंड एफिशिएंसी। अब देखो क्या होता है ना कि किसी काम को रिपीटेडली करते करते आप उस काम में एक्सपर्ट हो जाते हो, ये चीज़ आप मानते हो। अगर आप मैथ्स की प्रैक्टिस सुबह शाम करोगे तो आप मैथ्स में एक्सपर्ट हो जाओगे, अगर आप अकाउंटेंसी को अच्छे से प्रैक्टिस करते रहोगे तो आप अकाउंटेंसी में एक्सपर्ट हो जाओगे। तो मान लो कि Journal जो है, जो किताब थी, वो एक अकाउंटेंट जब मेंटेन करना था तो Journal में तो हर तरह के ट्रांजैक्शंस आते थे, परचेज के, सेल्स के, परचेज रिटर्न, सेल्स रिटर्न, जितने तरह के दुनिया भर के बिजनेस में बहुत डाइवर्स तरह के ट्रांजैक्शंस हो सकते हैं, सब कुछ एक ही अकाउंटेंट को करना पड़ता था। तो बोलता है ना jack of all trades master of none, एक कहावत है कि अगर आप सब कुछ करने लगे तो आप किसी में भी मास्टर नहीं बन सकते। लेकिन अगर आप Journal को अलग अलग बुक्स में डिवाइड कर दोगे तो क्या होगा, कोई जो बंदा परचेज देख रहा है तो वो परचेज की ही ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड कर रहा है, जो सेल्स देख रहा है वो सेल्स की ही ट्रांजैक्शंस, तो अपने अपने फील्ड में सब मास्टर हो जाते हैं, ठीक है। तो उसको अगर बिजनेस का ओनर परचेज के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन मांगता है उससे कि बताओ तो परचेज का, तो फटाफट देख के बता देता है, क्योंकि वो तो सिर्फ परचेज की एंट्रीज ही कर रहा है ना। अगर वो कुछ बोलता है कि बोल दो तो इतने तारीख को ये माल जो है कितने में खरीदा था, तो फट से बता देगा खोज करके। तो क्या होती है कि एक्सपर्टाइज आ जाती है, एफिशिएंसी आ जाती है जब आप एक तरह के ट्रांजैक्शंस करते रहते हो। जैसे कि मैं अकाउंट्स पढ़ाता हूँ तो मैं सिर्फ अकाउंट्स ही पढ़ाता हूँ, तो अकाउंट्स पढ़ाने में मैं माहिर हो जाऊंगा। अगर मैं अकाउंट्स के साथ आ, क्या मैथ्स भी पढ़ाने लग जाऊँ, बिजनेस स्टडीज़ भी पढ़ाने लग जाऊँ, इकोनॉमिक्स भी पढ़ाने लग जाऊँ, लॉ भी पढ़ाने लग जाऊँ, तो क्या होगा ना कि एक से ज़्यादा नाव में पैर रखूंगा तो कुछ भी ठीक से नहीं हो पाएगा। ओके, तो इसीलिए जो है प्रॉब्लम हो जाती है और स्पेशलाइजेशन होना ज़रूरी होता है। अब सेविंग ऑफ टाइम, क्योंकि बहुत सारे लोग एक साथ मिलकर सारे ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड कर रहे हैं तो ट्रांजैक्शंस जो है बुक्स में जल्दी रिकॉर्ड हो जाएंगे। ओके, टाइम बहुत बचेगा। अवेलेबिलिटी ऑफ इंफॉर्मेशन, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। पहले अगर आपको परचेज के बारे में कोई जानकारी लेनी होती थी तो आपको पूरा Journal में से परचेज के ट्रांजैक्शंस को अलग अलग खोजना पड़ता था। लेकिन अब क्योंकि परचेज की एक बुक ही अलग है तो आपको परचेज के बारे में कुछ देखना है तो वो बुक उठाओ परचेज वाला, उसको खोलो, वहां पर देख लो डेट वाइज, तो आपको डिटेल्ड इंफॉर्मेशन जो है बड़ी आराम से मिल जाएगा। और फैसिलिटी इन चेकिंग, ठीक है। अब ट्रायल बैलेंस जब अग्री नहीं करता, ट्रायल बैलेंस जब मैच नहीं होता, तो आपको ढूंढना पड़ता है कि एरर कहां पर है। अब ट्रायल बैलेंस जब अग्री नहीं करता तो आपके पास अलग अलग बुक्स हैं, तो आप एक अंदाजा लगा सकते हो कि किस अकाउंट के कारण प्रॉब्लम आ रही है, तो उस बुक में आप ढूंढ सकते हो, तो उसमें आपको ढूंढने में आसानी होती है। आप सारे लोगों को लगा सकते हो कि सब मिलकर ढूंढो अलग अलग बुक्स में कहां पर एरर हुआ है, तो लोगों को एरर ढूंढने में, क्योंकि एक से ज्यादा बुक्स हैं तो उसमें सुविधा हो जाती है, ठीक है। वरना एक ही बुक में एरर खोजना होगा तो बहुत ज्यादा टाइम लग जाएगा, ठीक है। अच्छा चलो, अब subsidiary books और प्रिंसिपल बुक्स का एक डिफरेंस है, उसको थोड़ा सा देखते हैं क्या लिखा है यहाँ पर। जिस बुक में पहली फर्स्ट रिकॉर्डिंग होती है, पहले ही मैंने आपको बता दिया कि जिसमें पहले रिकॉर्डिंग होती है, फर्स्ट रिकॉर्डिंग, जैसे कि Journal जो बुक है उसमें फर्स्ट रिकॉर्डिंग होती है, तो वो है subsidiary book, ओके। और जिस बुक में पोस्टिंग होती है वो है प्रिंसिपल बुक। अब इसमें एक एक्सेप्शन है, एक्सेप्शन है, एक ऐसा बुक है जो subsidiary book भी है और प्रिंसिपल बुक भी है, ठीक है। यानी कि पहले एंट्री उसमें ही होती है और फिर कहीं पोस्टिंग नहीं होती, वो एंट्री उसी में रखती है, और वो महान बुक है कैश बुक, ठीक है। देखो यहां लिख रखा है मैंने, cash book is only a principal book where first recording is done.
ठीक है, तो कैश बुक ही ऐसा एक प्रिंसिपल बुक है, कैश बुक ऐसा एक प्रिंसिपल बुक है जहां पर पहले रिकॉर्डिंग होती है। मतलब कैश के ट्रांजैक्शंस जो है ना वो एक बार Journal में फिर लेजर में पोस्टिंग की जरूरत नहीं है। कैश बुक अपने आप में एक सक्षम किताब है, उसमें आप जब ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड कर दें तो वही फुल एंड फाइनल हो जाता है। यही एक ऐसी बुक है। बाकी सारे बुक्स क्या होते हैं, बाकी जितने भी कैश बुक को छोड़ के जो बाकी सात मैंने आपको बताया, सात टोटल आठ बुक्स हैं subsidiary books, उसमें से एक कैश बुक हटा दिया तो बचे सात। अब सात बुक्स की पहले subsidiary books में एंट्री होती है, उसके बाद उसकी लेजर में पोस्टिंग होती है। लेकिन कैश बुक जो है वो Journal और लेजर दोनों का काम करता है। ठीक है, उसकी फॉर्मेट जब आप देखोगे ना तब आपको पता चल जाएगा कि हमको लेजर में पोस्टिंग की जरूरत क्यों नहीं होती है, क्योंकि उसका फॉर्मेट जो है वो बिल्कुल लेजर की तरह ही बना दिया है। तो क्योंकि Journal जो कैश बुक है या कैश Journal बोल लो आप इसको, इसकी फॉर्मेट बिल्कुल लेजर की तरह है, तो इसके लिए सेपरेट लेजर या सेपरेट लेजर में पोस्टिंग की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। ओके, तो यहाँ पर एक इमेज है, देखो यहाँ पर फाइनेंशियल बुक्स यानी कि बुक्स ऑफ अकाउंट्स के दो पार्ट्स कर दिए। एक पार्ट हो गया नीचे subsidiary books जो कि Journal से डिवाइड होके बनाए। ओके, तो यहाँ पर कौन कौन से हैं, purchase book, sales book, purchase return book, sales return book, bills receivable, bills payable और Journal पेपर लिख दिया यहाँ पर। ये पेपर नहीं होगा, मैं ठीक कर देता हूँ इसको, ठीक है, ये होगा प्रॉपर Journal proper, या इसको आप जनरल Journal भी बोलते हैं, जनरल Journal, ठीक है। और यहां पर देखो मैंने क्या लिख के रखा है, entries are first recorded here then posted in the ledger. तो ये जो आठों बुक्स आपको यहां पर दिखाई दे रही हैं, यहां से लेके यहां तक, इसमें पहले एंट्रीज रिकॉर्ड होती है फिर लेजर में पोस्ट होती है। अच्छा, अब इसके बाद देखो ये हो गई subsidiary books. अब देखो कैश बुक में आ जाओ, देखो कैश बुक हमारा जो है subsidiary बुक से भी एक लकीर गई है और प्रिंसिपल बुक यहाँ पर उससे भी एक लकीर आई है। मतलब ये कैश बुक ही हमारा एक ऐसा बुक है जो एक सब्सिडियरी बुक और प्रिंसिपल बुक दोनों है, क्योंकि इसी में फर्स्ट एंट्री होती है फिर कहीं पोस्टिंग भी नहीं होती, ये प्रिंसिपल बुक का काम करता है। तो कैश बुक के अंदर भी चार टाइप के कैश बुक्स होते हैं, वो हम बाद में पढ़ेंगे। Simple cash book, cash book with discount, cash book with bank and discount और एक पेटी कैश बुक, इसके बारे में हम पढ़ेंगे, ठीक है, ये इसके बारे में अभी आप दिमाग मत लगाओ। और प्रिंसिपल बुक्स में एक कैश बुक हो गया और एक लेजर हो गया। लेजर जो मैंने आपको ऑलरेडी सिखा दिया, जहां पर Journal से पोस्टिंग होती है, तो मैंने आपको बताया था कि Journal से लेजर में पोस्टिंग होती है ना। अब आप जान लो कि ये जो आठ बुक्स हैं टोटल, यहां पर सात हैं और यहां पर एक कैश बुक है, ये जो सात बुक्स हैं इनको ही उठा के अब लेजर में पोस्टिंग होगी, ठीक है। तो ये था पूरा मा, मामला। अब यहां पर किसके बारे में पढ़ना है हमको, purchase book के बारे में। तो एक काम करते हैं, purchase book के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं।
सीधा सीधा मैं आपको बताता हूँ purchase book का कहानी क्या है। फंडा बहुत ईजी है। purchase book में हम क्या रिकॉर्ड करते हैं, क्रेडिट परचेजेस। देखो यहाँ पर क्लियरली लिखा हुआ है to record the credit purchase, ठीक है। तो purchase book में सिर्फ क्रेडिट परचेज रिकॉर्ड होगा, आ, क्या कहते हैं, कैश परचेज इसमें रिकॉर्ड नहीं होगा। और इसमें किस चीज़ की परचेज रिकॉर्ड होगी, एक तो गुड्स और दूसरा रॉ मटेरियल। कोई एसेट वैसेट दूसरी कोई भी चीज़ें जो आपने परचेज किया वो purchase book में रिकॉर्ड नहीं होंगी। और गुड्स और रॉ मटेरियल की अगर कैश परचेज हुई है तो भी purchase book में रिकॉर्ड नहीं होगी। कहाँ रिकॉर्ड होगा, कैश बुक में, ठीक है। इतना ही बताना था। ये फॉर्मेट है, देखो बहुत ही सिंपल सा फॉर्मेट है, date, particulars, ledger folio, details, amount, ठीक है। सिंपल सा है। जब आप एक दो प्रॉब्लम्स इसके देख लोगे ना तो आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर कुछ बातें रिमेंबर करने के लिए बोली गई हैं और उनमें भी वही चीज़ें लिखी हैं जो मैंने आपके साथ डिस्कस कर ली कि कैश परचेजेस जो है वो इस बुक में एंट्री उनकी नहीं होगी। तो याद रखना कैश परचेजेस एंट्री नहीं होगी और सिर्फ क्रेडिट परचेजेस एंट्री होंगी, और वो भी किस चीज़ की, गुड्स की या रॉ मटेरियल्स की, ठीक है। ऑफिस फर्नीचर, टाइपराइटर, ये सब चीज़ें अगर आपको बता रहा है कि कैलकुलेटर खरीद लिया, ऑफिस फर्नीचर खरीद लिया, टाइपराइटर खरीद लिया, तो ये सब चीज़ें जो है ना वो यहाँ पर एंट्री नहीं होंगी। वहाँ पर वो कहाँ एंट्री होंगी, अगर कैश में खरीदा है ऑफिस फर्नीचर, टाइपराइटर वगैरह तो वो कैश बुक में जाएगा, और अगर क्रेडिट में खरीदा है तो journal proper में जाएगा, ठीक है। चलो अब यहाँ पर एक इलस्ट्रेशन है, ठीक है। ये इलस्ट्रेशन देखते हैं कि purchase book कैसे बनाया। एक एक purchase book की इलस्ट्रेशन देके आज का वीडियो खत्म कर देंगे, ठीक है। और उसके बाद जो मैट में जितने सारे भी इलस्ट्रेशंस दिए हुए हैं वो आपको करने हैं, वो मैं नहीं आपको बताने वाला क्योंकि इससे ज़्यादा क्वेश्चन भी पूछा नहीं जाता। बस एक ही दिखा के मैं आ, मैं सॉल्व भी नहीं करने वाला हूँ, बस यहाँ पर आपको सोल्यूशन दिखा देने वाला हूँ। तो देखो इलस्ट्रेशन वन में क्या लिखा है, the rough book of Narayan and company contains the following. अब 2020 की फरवरी के ट्रांजैक्शंस यहाँ पर दिखाए हुए हैं। सबसे पहला ट्रांजैक्शन क्या है, परचेज्ड फ्रॉम, एक सेकेंड, हाँ, purchase from Brown and company on credit. तो देखो यहाँ पर ऑन क्रेडिट वर्ड लिख दिया है पहला ट्रांजैक्शन। तो ये purchase book में एंट्री होगा कि नहीं होगा, होगा, क्योंकि क्रेडिट में परचेज किया है। क्या है, five gross pencils at hundred rupee per gross. Five gross pencils मतलब पांच पीस पेंसिल खरीदा है रुपीज हंड्रेड पर पीस में। ग्रॉस मतलब एक पीस का आ, बात किया जा रहा है यहाँ पर, ठीक है। ग्रॉस मतलब एक पीस, ऐसा याद रखना। तो five gross pencils at the rate of rupees hundred per gross. उसके बाद ये तो खरीद लिया, यानी कि पांच पेंसिल्स खरीदे सौ रुपए में, यानी कि पांच सौ रुपए की परचेज, ओके। और देखो यहाँ पर लिखा है one dozen registers, one dozen registers at the rate of rupees two fifty per gross. तो यहाँ पर ना पहले गलत लिखा था, इधर ग्रॉस लिख दिया था, इधर डजन लिख दिया था, वो मैंने करेक्ट कर दिया है, ठीक है। एक डजन रजिस्टर खरीदा है दो सौ चालीस रुपए पर पीस में, पर ग्रॉस यानी कि पर पीस। तो एक डजन में बारह पीस आता है, तो टोटल यहां पर कितना खरीदा है बोलो, टोटल यहां पर खरीदा है दो सौ चालीस इंटू बारह कर दोगे तो टू एट एट ज़ीरो आएगा शायद, ठीक है। मैं एक बार कैलकुलेटर में करके देख लेता हूँ, जो कैलकुलेटर है मेरा टू फोर्टी इंटू बारह, ये आ गया टू डबल एट ज़ीरो, तो टू डबल एट ज़ीरो ठीक है, इतने का खरीदा है। अब इस पे हमको मिला है ट्रेड डिस्काउंट टेन परसेंट का। ओके, तो इसकी एंट्री कैसे की है purchase book में, आओ देख लेते हैं। ये देखो, ये हो गया हमारा purchase book, ठीक है। और purchase book में पहला जो फरवरी एक का जो ट्रांजैक्शन था जिसके बारे में अभी हम डिस्कस कर रहे थे, उसकी एंट्री देखो, five gross pencils at rupees hundred per gross, तो पाँच सौ रुपए का पेंसिल खरीदा था मैंने आपको बताया। तो यहाँ पर देखो पूरा डिटेल्स लिखना है। सबसे पहले यहाँ पर हम क्या लिख रहे हैं, मैं थोड़ा थोड़ा करके हाईलाइट करके आपको बता देता हूँ। यहाँ पर हम लिख रहे हैं name of supplier, name of supplier, ठीक है। एक तो नेम ऑफ सप्लायर लिख दिया, उसके बाद यहां और यहां पर देखो, यहां पर हम क्या लिख रहे हैं, details of item, details of item, और उसके बगल में यहां पर उसकी अमाउंट्स लिख दे रहे हैं, ठीक है। तो पांच gross pencils at the rate of rupees hundred per gross, तो ये डिटेल्स ऑफ आइटम हमने यहां पर लिख दिया। और एक gross register at rupees two forty per dozen, तो यहां पर उल्टा लिख दिया है, one dozen register at the rate of rupees two forty per gross होगा। ओके, तो यहां पर दो हज़ार आठ सौ अस्सी और पाँच सौ, ये दोनों हमने अमाउंट यहाँ पर लिख दिए। उसके बाद टोटल जो है हमने यहाँ पर कर दिया, और हमको बोला था कि टेन परसेंट ट्रेड डिस्काउंट देगा, तो लेस करके हमने टेन परसेंट ट्रेड डिस्काउंट यहाँ पर लिख दिया है। तो तीन सौ अड़तीस रुपये ट्रेड डिस्काउंट होता है, माइनस करके जो फाइनल फिगर है वो बाहर लिख दिया। तो परचेज हमने एक्चुअली मिस्टर ब्राउन से कितने की की, तीन हज़ार बयालीस रुपए की, ठीक है। तो ये है purchase book में ऐसे एंट्री होगी, ठीक है। तो यहाँ पर परचेज अकाउंट डेबिट वगैरह जो है देखो आप नहीं कर रहे हो एक्चुअली, जो आप Journal में लिखते थे वैसा आप नहीं कर रहे हो। यहाँ पर आप सीधे, यहाँ पर देखो purchase book में हम क्या रिकॉर्ड करते हैं, क्रेडिट परचेज। ओके, तो क्रेडिट परचेज करते हैं मतलब जिससे परचेज किया उसका नाम लिखना ही पड़ेगा। ओके, तो नाम लिख दिया, नहीं तो पता कैसे चलेगा कि किसको पेमेंट देने हैं, कितना परचेज किया है। तो ये हो गया। तो ऐसे हम ट्रांजैक्शन जो है purchase book में रिकॉर्ड करते हैं, ठीक है। काफी सिंपल है, ऐसा कोई बहुत ज्यादा कठिन नहीं है, बस वहां से देखना, यहाँ पर उतारना है, सिंपल सा ही तो है। और भी बहुत सारे ट्रांजैक्शंस यहाँ पर रिकॉर्ड किए हुए हैं, पर तरीका बिल्कुल सेम है। तो मैं ज़्यादा डिटेल्स में इसमें घुसने वाला हूँ नहीं, क्योंकि एग्जाम में शायद ही ये आपसे पूछेगा, पर कॉन्सेप्ट आपको जानना जरूरी है। और आपके लिए होमवर्क ये रहेगा कि यहाँ पर जो है ये आपको करना है, ठीक है। ये इलस्ट्रेशन जो है आपको अब खुद से घर में प्रैक्टिस करना है। देखो मैं आपको बता दूंगा, ये मेरी ड्यूटी है, ठीक है, मैं आपको बता दूंगा, लेकिन प्रैक्टिस आपको करना है। अगर आप प्रैक्टिस नहीं करोगे तो फिर आपकी मतलब नैया जो है वो पार नहीं लगेगी। प्रैक्टिस ही एक ऐसा चीज है जो आपकी नैया को पार लगा सकता है।
लेकिन एक चीज मैं यहाँ पर बता देता हूँ कि कभी-कभी ना स्टूडेंट को कंफ्यूज करने के लिए कुछ चीजें दे देते हैं। जैसे यहाँ देखो दूसरा पॉइंट जो है purchased for cash from the stationery mart, और इसको purchase book में एंटर करने बोला है। अब यहाँ पर जो कैश का वर्ड है ये स्टूडेंट क्या करेगा, स्किप कर जाएगा, दिमाग में जल्दी से उसको दिखेगा नहीं ये चीज़, और वो तो एग्जाम में अगर पूछ लिया तो वो तो purchase book में लिख के खुशी खुशी आ जाएगा और बोलेगा कि मैंने तो बिल्कुल सही किया है, लेकिन ये कैश का वर्ड ही तो उसकी लुटिया डुबो देगा। यहाँ पर कैश लिख दिया मतलब ये purchase book में एंट्री होगी ही नहीं, क्रेडिट परचेज सिर्फ एंट्री होती है। ओके, तो यहाँ पर ये ट्रिक है, ये, ये एंट्री होगा ही नहीं purchase book में, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर कैश लिखा हुआ है तो कैश बुक में एंट्री होगा, तो इसको तो करना ही नहीं है। तीसरा पॉइंट में आ जाते हैं, purchase computer for office use from MS office. हमने एक कंप्यूटर खरीदा है फॉर ऑफिस यूज, तो क्या ये हमारा गुड्स है? नहीं। क्या रॉ मटेरियल? नहीं। ये क्या है, एक एसेट है जो बिजनेस में यूज के लिए खरीदा है। तो उसको क्या हमने, आ, हम अब बोल दिया है कि क्रेडिट में खरीदा है, देखो बोल दिया है, कितना चालाक है एग्जामिनर। तो क्या हम इसको purchase book में रिकॉर्ड करेंगे? नहीं। क्यों? क्योंकि ये ना गुड्स है ना रॉ मटेरियल है, ठीक है। क्रेडिट में खरीदा है भले, तो इसको कहाँ रिकॉर्डिंग होगी बोलो तो इसकी रिकॉर्डिंग होगी journal proper में, ठीक है। अगर कैश में खरीदा होता तो कैश बुक में रिकॉर्ड कर लेते, क्योंकि क्रेडिट में खरीदा है तो journal proper में रिकॉर्ड करेंगे। अब देखो चौथा क्या लिखा है, purchase on credit from the paper company five reams of white paper at hundred per ream और ten reams of ruled paper at one fifty per ream. तो यहाँ पर कितने का परचेज है, पाँच ream of white paper at hundred per ream यानी कि पाँच सौ, और दस रीम खरीदे डेढ़ सौ रुपये करके रूल्ड पेपर, तो दस रीम ये हो गया पंद्रह सौ, ठीक है। अब टोटल हो गया इसका दो हज़ार का परचेज, इस पर टेन परसेंट ट्रेड डिस्काउंट मिल गया तो दो सौ रुपये ट्रेड डिस्काउंट मिल गया, तो अठारह सौ रुपये की परचेज है। तो चार तारीख की एंट्री देखना, सेम वही चीज़ लिखी हुई है, देखो ये रहा चार तारीख, और यहाँ पर देखो पेपर कंपनी जो है सबसे पहले सप्लायर का नाम लिख दिया, उसके बाद यहाँ पर आइटम्स की डिस्क्रिप्शन है, डिस्क्रिप्शन ऑफ आइटम्स, उसमें पहला क्या है, पांच ream white paper at hundred per ream हो गया पाँच सौ रुपये, और दस ream ruled paper at one fifty per ream हो गया पंद्रह सौ रुपये, तो टोटल आ गया दो हज़ार। इससे ट्रेड डिस्काउंट माइनस कर दिया टेन परसेंट दो सौ रुपये, और यहाँ पर हमारा टोटल जो है लास्ट कॉलम में अठारह सौ रुपये लिख दिया। तो बस बिल्कुल सेम ऐसे ही रिकॉर्ड करना है, कुछ इसमें कठिन बिल्कुल है ही नहीं, मतलब एकदम इजी है। आप जो भी चीजें सीख रहे हो देखो इजी है, Journal से लेजर की posting easy, trial balance easy, purchase book, sales book, ये सब सीखोगे ये भी इजी, ठीक है, इसमें कोई ज्यादा मुश्किल नहीं है। अब कुछ और इलस्ट्रेशंस हैं वो आप लोग खुद देख लेना। और सेल्स बुक जो है वो बिल्कुल purchase book की तरह ही है, तो उसमें भी कोई ज़्यादा दिमाग लगाने का चीज़ नहीं है, जो भी बोला रहता है उसको ऐसे रिकॉर्ड करना पड़ता है, तो वो भी आप देख लेना। तो purchase book, सेल्स बुक, इन सब की डिस्कशन मैं ज़्यादा नहीं करूंगा। सेल्स रिटर्न वगैरह ये जो है आप लोग थोड़ा सा खुद से स्टडी कर लेना, आपको एकदम ईजिली समझ में आ जाएगा, इसमें कुछ है ही नहीं। और अगर कोई डाउट रहता तो कमेंट्स है, और टेलीग्राम में जो डाउट वाला ग्रुप मैंने क्रिएट किया है वो भी है, ठीक है, तो उनको आप ज्वाइन कर लेना और वहां पर मेरे से जो पूछना है आप पूछ लेना, ठीक है। अगर आपको उनके लिंक्स नहीं मिलते हैं तो नीचे कमेंट्स में पूछ लेना, मैं आपको बता दूंगा, ठीक है।
अब इन सब चीज़ों की पोस्टिंग कैसे होती है उसका मैं अगले लेक्चर में यहाँ से लेजर में कैसे पोस्ट होते हैं उसके बारे में आपसे डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए आपसे विदा लेता हूँ। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो उसको लाइक और Share ज़रूर कीजिएगा और चैनल को Subscribe भी कर लीजिएगा। आपका दिन शुभ।